First of all good morning to all of you. हम देखते हैं लेक्चर नंबर नाइन अपने यूनिट नंबर थर्ड का। तो लास्ट यूनिट में हम क्या क्या चीज़ देख चुके थे? लास्ट यूनिट में हम देख रहे थे केमिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर, जिसमें हम चार पैरामीटर्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। कौन कौन से पैरामीटर थे वो हमारे? एक तो था डिजॉल्व सॉलिड्स, दूसरा था हमारा पीएच ऑफ वाटर, तीसरा था एल्कलिनिटी और चौथा था हमारा हार्डनेस। पांचवा जो है हमारा केमिकल वाटर क्वालिटी पैरामीटर वो कौन सा है? वो है हमारा नाइट्रोजन। उसके बारे में देखते हैं। तो भाई अगर पानी में जो है ना नाइट्रोजन मौजूद है तो इसका मतलब वो बता रही है कि भाई पानी के अंदर कोई ना कोई ऑर्गेनिक मैटर मौजूद है। ठीक, अब देखो यहाँ से अपनी शुरुआत होती है अच्छी अच्छी चीज़ों की, अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स की। ऑर्गेनिक मैटर जहाँ पर भी मौजूद है ना, इसका मतलब वहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के आने की संभावना बढ़ गई। क्यों भाई? जैसे एप्पल अगर मैंने कहीं पर रख दिया तो एप्पल क्या ऑर्गेनिक मैटर है और ये बायोडिग्रेडेबल है। बायोडिग्रेडेबल मतलब क्या होता है? अपने आप डिग्रेड होना, बायोलॉजिकली, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ के द्वारा। अपने आप तो कुछ भी नहीं होता, एटमॉस्फेयर में आपने रख दिया तो उसके ऊपर अपने आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म आएंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या होता है? वो सजीव होते हैं, ऑर्गेनिज्म होते हैं जो क्या होते हैं, बहुत ही माइक्रोन साइज के होते हैं, दस की पावर माइनस छः साइज के होते हैं। वो होते हैं अपने micro organism, bacteria, virus, protozoa, helminths, ये सारे सारे हमारे क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म एप्पल को खाएंगे, खाते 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 उसको डिके करेंगे, डिकम्पोज करते करते बिल्कुल खत्म कर देंगे एप्पल को। ठीक है भाई, इसका मतलब जहां पर ऑर्गेनिक मैटर है ना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपने आप आ जाएगा। तो पानी में अगर ऑर्गेनिक मैटर हमको मिल रहा है ना तो हमारे लिए वो हार्मफुल है भाई। ठीक है ना। तो अगर पानी में नाइट्रोजन मौजूद है तो वो क्या बता रही है नाइट्रोजन? अगर नाइट्रोजन मौजूद है तो वो तो बता रही है क्या कि पानी में क्या है, ऑर्गेनिक मैटर है। और ऑर्गेनिक मैटर है तो वो ऑर्गेनिक मैटर क्या बता रहा है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के आने की संभावना को बता रहा है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ सकता है भैया। इसका मतलब नाइट्रोजन हमारे लिए हार्मफुल होती है। अब नाइट्रोजन जो है ना वो अकेले सिंगल फॉर्म में मौजूद नहीं होती, ये हमारे कंबाइंड फॉर्म में मौजूद होती है, किसी और चीज़ के साथ जुड़ करके मौजूद होती है, ऐसे होती है। तो हमारी चार फॉर्म में, चार रूप में मिलती है हमको। एक तो होती है अमोनिया, ठीक, और दूसरी होती है हमारी क्या, अल्बामिनॉइड या फिर ऑर्गेनिक नाइट्रोजन या ऑर्गेनिक अमोनिया, ठीक। तीसरी होती है नाइट्राइट के रूप में और चौथी होती है नाइट्रेट के रूप में। तो चार फॉर्म में अपन को नाइट्रोजन मिलती है किसके अंदर, पानी के अंदर। चारों फॉर्म में क्या अंतर होता है उन सबको देखते हैं अपन। तो पहले मैं नाइट्रोजन की बात करता हूं, तो क्या बताती है, यह कॉमा पानी में ऑर्गेनिक मैटर की उपस्थिति को बताती है। यह निम्न फॉर्म्स में उपलब्ध होती है। कौन कौन सी फॉर्म होती है? सबसे पहले आती है अपनी कौन सी? फ्री अमोनिया, ठीक। बी जो आती है हमारी वो आती है ऑर्गेनिक अमोनिया या ऑर्गेनिक नाइट्रोजन या अल्बमिनॉइड। अब देखो भाई, दो तो ये हैं, तीसरे चौथे के मैं केवल अभी एक बार नाम लिख देता हूं। सी है हमारा नाइट्राइट मतलब NO2, और डी है हमारा नाइट्रेट मतलब NO3। अब अगर बात होती है हमारे कौन से वाले की इसमें कि जो हमारा फ्री अमोनिया है, चार फॉर्म में मिलता है, जो फ्री अमोनिया है वो अगर पानी में मौजूद है तो वो बता रहा है कि जो हमारा ऑर्गेनिक मैटर मौजूद है ना पानी में, तो उसका क्या है, अभी फर्स्ट स्टेज का डिकम्पोजिशन शुरू हुआ है। मतलब एप्पल जस्ट पानी के अंदर डला हुआ है और वो अभी उसके ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म पहुंचे नहीं है, पहुंचने वाले हैं और धीरे धीरे वो डिके होने लग रहा है। ठीक है, बिल्कुल इनिशियल स्टेट बता, इनिशियल स्टेज बता रहा है वो हमारे डिकम्पोजिशन की। तो वो ये हमारा हार्मफुल तो होता है लेकिन बहुत ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता। इसकी प्रेजेंस मतलब अगर अमोनिया हमको मिल रहा है ना फ्री अमोनिया, तो इसका मतलब क्या है भाई, इसका मतलब ये उसमें ऑर्गेनिक मैटर तो है, लेकिन उस ऑर्गेनिक मैटर का फर्स्ट स्टेज का डिकम्पोजिशन मतलब हाल ही में हुए पॉल्यूशन को बताता है कि जो पॉल्यूशन है रीसेंट पॉल्यूशन है। रीसेंट वर्ड का मतलब क्या होता है कि जस्ट पॉल्यूशन स्टार्ट हुआ है। जैसे कि मान लीजिए कोई नाली जा रही थी और साथ में हमारी पाइपलाइन है, तो नाली का जो पानी है ना गंदा, वो पाइपलाइन में मिल गया, जस्ट मिला है, और हमने क्या उसका टेस्टिंग करी तो उसमें अमोनिया हमको स्मेल होने लगी, अमोनिया स्मेल होने लगी, हम समझ गए इसके अंदर रिसेंट पॉल्यूशन हुआ है, अभी जस्ट पॉल्यूशन स्टार्ट हुआ है, तो हम उस पॉल्यूशन को डिटेक्ट करके उसको डिस्पोज कर सकते हैं। ठीक है ना। तो इसको अपन ज्ञात कैसे करेंगे, कैसे अपन मेजर करेंगे अमोनिया है या नहीं है? तो सिंपली पानी को बॉईल करते हैं अपन, जिसके अंदर हमको इसकी टेस्टिंग करनी है कि अमोनिया है या नहीं, फ्री अमोनिया। पानी को बॉईल करेंगे, बॉईल करने के बाद में क्या करेंगे, उसको हम स्मेल करते हैं, अमोनिया गैस की गंध आती है तो हम समझ जाएंगे कि उसके अंदर फ्री अमोनिया मौजूद है। पहली बात तो ये। दूसरी बात आती है हमारी, इसकी जो लिमिट होती है वो कितनी होती है, 0.15 मिलीग्राम पर लीटर होती है। और जो इसकी कॉज टू रिजेक्शन क्या होती है, नो रिलैक्सेशन, मतलब किसी प्रकार का रिलैक्सेशन हमको नहीं दिया है कोड ने। यूँ कहा है कि भाई 0.15 ही इसकी एक्सेप्टेबल है और यही इसकी क्या है, कॉज टू रिजेक्शन। दूसरी हमारी कौन सी आती है, ऑर्गेनिक अमोनिया, या उसका दूसरा नाम है ऑर्गेनिक नाइट्रोजन, या कहा जाए अल्बमिनॉइड। तो ये इसका मतलब क्या होता है भाई, अगर ये पानी के अंदर मौजूद है तो ये बता रही है कि अभी जो पॉल्यूशन हुआ था ना, उससे पहले जो नाइट्रोजन मौजूद थी उसकी मौजूदगी को बता रही है। जैसे मान लीजिए ये हमारा पानी है, पाइपलाइन है, इसमें पानी बह रहा है, यहाँ पर क्या है, नाली का पानी एंटर कर गया, ठीक है, लेकिन पहले से कहीं पर एक जगह और, एक जगह और क्या है, बहुत पहले, मतलब ये मानो तीन चार किलोमीटर पीछे एक जगह से और इसके अंदर पॉल्यूशन स्टार्ट हुआ, तो कोई ऑर्गेनिक मैटर इसके अंदर जा चुका है, तो भाई इस ऑर्गेनिक मैटर के कारण भी तो पॉल्यूशन होगा, बिल्कुल होगा। तो इसके कारण पॉल्यूशन होगा, इसका मतलब ये भी नाइट्रोजन की प्रेजेंस को बताएगा, ये भी नाइट्रोजन की प्रेजेंस को बताएगा। हमने इस पानी का टेस्टिंग करी, टेस्टिंग करने के बाद देखा उसके अंदर अमोनिया गैस मौजूद थी, तो हम समझ गए रिसेंट पॉल्यूशन है। रिसेंट पॉल्यूशन में देखा कि आसपास में कहीं ना कहीं पॉल्यूशन हो रहा है, हमने जाकर के डिटेक्ट किया और उसको डिस्पोज कर दिया, लेकिन पॉल्यूशन तो पीछे भी हो रहा था। तो इस वाली नाइट्रोजन को हम कैसे डिटेक्ट करेंगे, तो इसको कौन बताता है, ऑर्गेनिक अमोनिया। ठीक, अगर पानी में जो हम टेस्टिंग कर रहे हैं ना, अगर उस टेस्टिंग में हमको ये पता चलता है ऑर्गेनिक अमोनिया है, तो हम समझ जाएंगे रिसेंट पॉल्यूशन के अलावा और भी पॉल्यूशन है पीछे। मतलब रिसेंट मतलब जो अभी हाल ही में पॉल्यूशन हुआ है, उससे पहले की जो पानी के अंदर नाइट्रोजन मौजूद है ना, उसको बता रहा है ये, तो हम पीछे भी डिटेक्शन करेंगे। क्लियर है कि नहीं? तो इसको अपन कैसे ज्ञात करते हैं, जैसे उसको सिंपल बॉइलिंग से करते थे, इसको भी सिंपल बॉइलिंग से करते हैं, लेकिन सिंपल बॉइलिंग से ऑर्गेनिक अमोनिया की गंध नहीं मिलेगी आपको, अमोनिया गैस की गंध नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको उसके अंदर के एम एन ओ फोर मतलब पोटेशियम परमैंगनेट भी डालना पड़ेगा। जै-, जैसे ही आप उसमें पोटेशियम परमैंगनेट डालोगे और अगर उसमें से अमोनिया गैस की आपको गंध आ रही है तो आप समझ जाओ उसके अंदर क्या मौजूद है, ऑर्गेनिक। कहने का मतलब ये है आपने बॉइलिंग करी, सिंपल बॉइलिंग करी, कुछ नहीं डाला, गंध आ रही है तो ये है। बॉइलिंग करी, गंध नहीं आ रही, तो हम क्या करेंगे, फिर डालेंगे के एम एन ओ फोर, फिर गंध आ रही है तो क्या है, ये है। इतना सा टेस्ट है इसका। इसकी लिमिट पॉइंट पंद्रह, पॉइंट फिफ्टीन थी, इसके point three zero milligram per litre. इसको मैं लिख देता हूँ, फिर उसके बाद में उन दोनों के बारे में हम बात करेंगे। तो फ्री अमोनिया क्या है भाई, यह है ऑर्गेनिक मैटर के फर्स्ट स्टेज डिकम्पोजिशन को बताती है, अतः यह अतः यह रीसेंट पॉल्यूशन मतलब हाल ही में हुए प्रदूषण को दर्शाती है। ठीक है भाई, इसे सिंपल बॉइलिंग द्वारा ज्ञात किया जाता है। ठीक है भाई, इसमें पूरा लिख देता हूं मैं, सिंपल बॉइलिंग द्वारा अमोनिया की गंध के अनुसार ज्ञात किया जाता है। लिमिट की बात करें तो भैया दो लिमिट होती है इसकी, एक्सेप्टेबल और cause to rejection. Acceptable 0.15 milligram per litre, no relaxation. भाई इस वर्ड का मतलब समझ लो, कोई रिलैक्सेशन नहीं है। इसका मतलब जो इसकी एक्सेप्टेबल थी ना वही इसकी कॉज टू रिजेक्शन है। ठीक है भाई, अब बात आती है हमारे ऑर्गेनिक अमोनिया या कहा जाए ऑर्गेनिक नाइट्रोजन या कहा जाए अल्बुमिनॉइड की, इसकी भी बात कर लेते हैं हम। यह नाइट्रोजन या डायरेक्ट लिख देते हैं, यह कॉमा पानी में ऑर्गेनिक मैटर की से पहले मौजूद नाइट्रोजन की उपस्थिति को दर्शाती है। इसे भी सिंपल बॉइलिंग द्वारा ज्ञात करते हैं, जिसमें अमोनिया की गंध को पहचानने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट डाला जाता है। ठीक है भाई, बात करते हैं सी की। सी क्या है हमारा, वो अभी देखते हैं हम। तो भाई इन दोनों को तो आप उतारो, इसकी लिमिट और सॉरी इसकी लिमिट और लिख देते हैं। देखो भाई अब मैं इसकी जो लिमिट है ना, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, आप 0.30 मिलीग्राम पर लीटर और ये नो रिलैक्सेशन। एक नोट और है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट। भाई नोट क्या है हमारा कि free ammonia plus organic ammonia दोनों मिलके क्या बनाते हैं, जल्दा, जल्दा नाइट्रोजन बनाते हैं। ये दोनों जन मिलकर के, मान लीजिए इसकी क्वांटिटी है 0.1 मिलीग्राम पर लीटर, ये हमारी 0.2 मिलीग्राम पर लीटर, तो 0.3 मिलीग्राम पर लीटर जो क्वांटिटी है नाइट्रोजन की, उसको क्या बोलेंगे, जल्दा नाइट्रोजन। उसको क्या बोलेंगे अपन, जल्दा नाइट्रोजन। इसमें के जो है हमारा वो साइलेंट है और ये भी हमारा साइलेंट है, ठीक है ना। ये हमारी जल्दा नाइट्रोजन कहलाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ध्यान रखना, इस पर स्टार लगा लेंगे, इसको नोट के रूप में उतार देंगे। इन दोनों को उतारो, फिर बाकी के फॉर्म भी लिखते हैं हम। मैं इसे मिटा देता हूँ।
अब देखो सी जो आता है हमारा वो आता है क्या, नाइट्राइट, NO2। अब नाइट्राइट क्या होता है कि अगर पानी में नाइट्राइट मौजूद है ना तो उससे क्या प्रॉब्लम होती है। नाइट्राइट मौजूद होने से हमको ये पता चलेगा कि जो अभी पार्शियल डिकम्पोजिशन हो रहा है, अगर किसी चीज़ का पार्शियल डिकम्पोजिशन मतलब कोई भी चीज़ का डिकम्पोजिशन चल रहा है ना, मतलब डिकम्पोजिशन हो रहा है, ठीक है, तो कंप्लीट डिकम्पोज तो हुआ नहीं, कंप्लीटली ख़त्म तो हुआ नहीं। जब वो कंप्लीट ख़त्म नहीं हुआ, प्रोसेस में है, तो इसका मतलब वहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसका मतलब पानी के साथ माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ रहे हैं और हम उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इनहेल कर रहे हैं, उनको यूज़ कर रहे हैं, तो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। कीड़े मकोड़े खा सकते हैं क्या अपन? बिल्कुल नहीं खा सकते। आप परमिट कर सकते हो क्या? बिल्कुल नहीं। तो अगर मैं कहूँ आपसे भाई कितने कीड़े मकोड़े परमिट हैं पानी में, तो आप क्या कहोगे सर मैं तो बिल्कुल एक भी यूज़ नहीं कर सकता। इसका मतलब इसकी जो लिमिट होती है क्या होती है? ज़ीरो। क्यों होती है ज़ीरो? क्योंकि ये क्या बताता है, पार्शियल डिकम्पोजिशन को बताता है, मतलब जो ऑर्गेनिक मैटर कंप्लीटली डिकम्पोज नहीं हुआ। भाई डिकम्पोज का मतलब समझ लो, डिकम्पोज का मतलब क्या है, एप्पल जो रखा था उसको कंप्लीटली खा लिया, खाने के बाद कुछ नहीं बचता उसके अंदर, थोड़ा बहुत लिक्विड बचा रह जाएगा या कुछ, बाकी उसमें और चीज़ नहीं बचेगी, तो वो क्या अपना कंप्लीटली डिकम्पोज हो चुका है, ठीक है ना। ये होता है अपना डिकम्पोजिशन। पार्शियल डिकम्पोजिशन मतलब क्या, अभी डिकम्पोजिशन चल रहा है, इसका मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खा रहे हैं। जैसे ही कोई भी ऑर्गेनिक मैटर हमारे पास मौजूद है, उसको पहले तो क्या क्या करता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खाता है, खाने के बाद इसको ख़त्म कर दिया, फिर कोई वेस्ट प्रोडक्ट बच जाता है, जैसे राख बच गई या तो, या फिर चिपचिपा सा लिक्विड बच जाएगा स्कम टाइप का सा, ठीक है ना। तो ये चीज़ है इसके अंदर बचती है हमारी, तो ये बाकी माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपने आप वो आप खुद को भी खा लेता है, ठीक है ना। तो फिर ये साइड से केवल के ये जो वेस्ट प्रोडक्ट है ये हमारा बचता है, क्लियर है क्या नहीं, ये केवल वेस्ट प्रोडक्ट बचेगा। तो वो जो वेस्ट प्रोडक्ट हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता, उसमें किसी प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होते। तो जो हमारा फुली डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर होता है ना, वो हार्मफुल नहीं होता। लेकिन जो डिकम्पोजिंग कंडीशन में है, मतलब जिसका डिकम्पोजिशन चल रहा है, वो हमारे लिए हार्मफुल है, क्योंकि उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद है और वो हमारे बीमारियां फैलाते हैं। इसको कैसे ज्ञात करते हैं? इसको ज्ञात किया जाता है किसके द्वारा? कलर मैचिंग टेक्निक के द्वारा, जो अपन पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर कलर को उत्पन्न करने के लिए किसका यूज़ करते हैं? तो भैया कलर मैचिंग टेक्निक में यहाँ पर किया जाता है सल्फोनिक एसिड का यूज़ करते हैं अपन, ठीक है ना। सल्फोनिक एसिड का अपन और नेफ्था एमीन, इन दोनों चीज़ों का अपन यूज़ करते हैं। नेक्स्ट अपना कौन सा आता है? नाइट्राइट। तो नाइट्राइट क्या करता है? नाइट्रेट, नाइट्रेट मतलब NO3।
तो नाइट्रेट क्या है? वैसे कोई दिक्कत नहीं करता ये। ये बताता है कि जो ऑर्गेनिक मैटर है कंप्लीटली डिकम्पोज हो चुका है। कंप्लीटली डिकम्पोज हो गया तो मैंने अभी आपको बताया था वो अपने लिए इतना हार्मफुल नहीं होता क्योंकि उसमें माइक्रो नहीं होते। तो सबसे ज़्यादा लिमिट इसी की होती है, उसकी थी पॉइंट पंद्रह, पॉइंट तीस, इसकी जीरो और इसकी होती है पैंतालीस मिलीग्राम पर लीटर। पहले वाले से तुलना करूँ तो तीन सौ गुना अधिक होती है, इसका मतलब ये इतना हार्मफुल है ही नहीं। लेकिन फिर भी अपन ने इसकी जो लिमिट है फोर्टी फाइव क्या है, फिक्स की हुई है। क्यों की हुई है? जब हार्मफुल नहीं तो कितनी भी लिमिट कर सकते थे। क्यों? क्योंकि ये हमारे लिए तो हार्मफुल नहीं है, लेकिन जो इन्फेंट होते हैं ना, नवजात शिशु जो होते हैं, एक महीने से कम के बच्चे होते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। उनका जो इम्यून सिस्टम है इतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता है, तो ये क्या करता है, उन बच्चों में जो हीमोग्लोबिन होता है ना ब्लड में, बच्चों ने सांस लिया, पानी लिया, उसमें नाइट्रोजन था, नाइट्रेट था सॉरी, उसको उन्होंने यूज़ कर लिया पानी को, तो ये नाइट्रेट क्या करता है, उनके हीमोग्लोबिन से क्रिया करके एक कारक बनाता है, जिससे क्या है, बच्चा जो है उसके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और पूरा जो बच्चा है वो ब्लू पड़ जाता है, बिल्कुल नीला नीला पड़ जाता है। नीला क्यों पड़ता है कोई भी अंग हमारा? नीला इसलिए पड़ता है क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीजन जो है प्रॉपर तरीके से नहीं पहुँच पा रही है और वो जो सेल्स है हमारी डेड होने लगती हैं। क्लियर है कि नहीं? अपने भी कई बार जैसे नील पड़ जाते हैं, नील पड़ गई, इसका मतलब उस जगह पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाई। जैसे ही चोट लगी वो नर्व सारी क्या हो चुकी है, चौक हो चुकी है, वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही है, तो वो क्या है, नीला पड़ जाता है हमारा। ये होता है नील पड़ना अपन जो कहते हैं। तो वो क्या है, बच्चों में ब्लू बेबी डिजीज़ बन जाती है, जिसको अपन ब्लू बेबी डिजीज़ बोलते हैं। इसका साइंटिफिक नेम छोटा सा होता है, वो मैं लिख दूंगा अभी। तो भाई नाइट्रेट हमारा किसके लिए हार्मफुल होता है? बच्चों के लिए। दोनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे। क्यों इंपॉर्टेंट है ये? तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसका लिमिट जीरो होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि पार्शियल डिकम्पोजन बताता है। ये फुली डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर की प्रेजेंस को बताता है, लेकिन ये किसके लिए हार्मफुल है? बच्चों के लिए हार्मफुल है। इससे क्या होता है, तो आपसे जो मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा जाता है ना, वो यही पूछा जाता है कि blue baby disease is caused due to presence of, चार ऑप्शन मिलेंगे, organic ammonia, free ammonia, nitrate, nitrite. तो किसके कारण nitrate? The most harmful substance the या फिर the most harmful form of nitrogen in water is, क्या होती है most harmful form? Organic ammonia. मैं चारों के नाम लिख देता हूँ, देखो एक बार। सबसे पहला नाम तो अपना फ्री अमोनिया, दूसरा ऑर्गेनिक अमोनिया, तीसरा नाइट्राइट, चौथा नाइट्रेट। अब देखो बात आती है कि अगर आपसे पूछता है सबसे हार्मफुल फॉर्म कौन सी है, नाइट्राइट। अगर पूछता है कि ब्लू बेबी डिजीज किसके कारण होती है, नाइट्रेट के कारण। जल्दा नाइट्रोजन क्या होती है, कॉम्बिनेशन देगा ये प्लस ये, ये प्लस ये, ये प्लस ये या ये प्लस ये, तो क्या होती है, इन दोनों के योग को अपन क्या बोलते हैं, जल्दा। इससे ये क्वेश्चंस अपने बनते हैं। इन दोनों को मैं उतार देता हूँ। तो नाइट्रेट और नाइट्राइट को कैसे ज्ञात करते हैं, कलर मैचिंग टेक्निक के द्वारा। इसमें जो कलर उत्पन्न करने के लिए डाला जाता है वो डालते हैं सल्फोनिक एसिड, और साथ में क्या डालते हैं, नेफ्थाएमीन। और इसमें क्या डालते हैं, इसमें डालते हैं फिनॉल डाइसल्फोनिक एसिड और hydrogen peroxide H two O two. ठीक है ना, मैं लिख देता हूँ सारी चीज़ों को। तो नाइट्रेट के बारे में बात करते हैं हम। यह है comma partially decomposed organic matter की मैटर को बताता है। अतः यह अतः यह पानी में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की उपस्थिति को दर्शाता है। ठीक है भाई, इसे कलर मैचिंग टेक्निक्स के द्वारा ज्ञात किया जाता है, जिसमें कलर उत्पन्न करने के लिए सल्फोनिक एसिड व नेफ्थाएमीन मिलाते हैं। नाइट्रोजन की सभी फॉर्म्स में से यह सबसे अधिक हार्मफुल होती है। लिमिट की बात करते हैं तो भैया जीरो मिलीग्राम पर लीटर से, अब ये आप लिख लेना, एक्सेप्टेबल कॉस्ट दोनों ही जीरो होती है, कोई परमिशन नहीं है। अब इसकी बात करते हैं तो क्या है, यह है फुली डिकम्पोज्ड ऑर्गेनिक मैटर को बताता है। अतः यह इतना हार्मफुल नहीं होती। ठीक है भाई, लेकिन नाइट्रेट इन्फेंट्स मतलब शिशु के हीमोग्लोबिन से क्रिया करके मैथेमोग्लोबिन बनाता है, बनाती है, जिससे बच्चों में ब्लू बेबी डिजीज, इसका दूसरा नाम क्या होता है, साइंटिफिक नेम भाई ये है इसका नाम मैथेमोग्लोबाइनेमिया। ये बच्चों में होती है भाई, ये डिजीज़, ये बीमारी उत्पन्न होती है किस चीज़ के कारण, ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है भाई, इसे भी कलर मैचिंग टेक्निक से ज्ञात किया जाता है, जिसमें कलर उत्पन्न करने के लिए फिनॉल डाई सल्फोनिक एसिड व हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालते हैं। ठीक है भाई, ये दोनों चीज़ अपन डालते हैं। अगर मैं इसकी बात करता हूँ भैया लिमिट की, तो इसकी लिमिट होती है अपनी 45 मिलीग्राम पर लीटर से 45 मिलीग्राम पर लीटर। तो ये इसकी लिमिट रहती है 45 मिलीग्राम पर लीटर से 45 मिलीग्राम पर लीटर। इसको आप एक बार उतार लेंगे भाई कंप्लीट को, इस कंप्लीट को आप उतार लो, ठीक, इस कंप्लीट को आप उतार लो एक बार। तो ये अपने दोनों जो अपनी चारों फॉर्म थी हमारी नाइट्रोजन की, वो अपनी कंप्लीट हो चुकी हैं। दो नोट और हैं कि नाइट्रिफिकेशन और डीनाइट्रिफिकेशन क्या होता है और ये इस पर कौन से हमारे बैक्टीरिया काम करते हैं, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म काम करते हैं, मैं वो भी लिख देता हूँ नोट के रूप में। क्वेश्चन क्या बनते हैं मैं आपको डिस्कस कर चुका हूँ ऑलरेडी। देखो भाई, अब अगर हम बात करते हैं नाइट्रिफिकेशन और डीनाइट्रिफिकेशन की, तो नोट नंबर फर्स्ट तो है हमारा नाइट्रिफिकेशन, अमोनिया से नाइट्रेट का बनना। ये था मेरे पास अमोनिया, उसको ख़त्म कर दिया किसने? नाइट्रोसोनोमस बैक्टीरिया ने। उसने उसको कन्वर्ट कर दिया नाइट्रेट में, और नाइट्रेट पर काम किया कौन सा? नाइट्रोबैक्टर बैक्टीरिया, उसने इसको कन्वर्ट कर दिया नाइट्रेट। हमारे पास अमोनिया था, अमोनिया के ऊपर कौन सा बैक्टीरिया काम किया? नाइट्रोसोनोमस बैक्टीरिया। उसने अमोनिया को तोड़ दिया किसमें? नाइट्राइट में। और नाइट्राइट पर काम किया कौन सा बैक्टीरिया? नाइट्रोबैक्टर बैक्टीरिया। उसने इसको तोड़ दिया नाइट्राइट को नाइट्रेट में। कुल मिलाकर के हमारा अमोनिया से टूटता टूटता क्या बन चुका है? नाइट्रेट। और इस प्रोसेस को ही अपन क्या बोलते हैं? नाइट्रिफिकेशन। नाइट्रिफिकेशन क्या है? अमोनिया से नाइट्रेट का बनना, वही लिखा है हमने। अब अगर हम बात करते हैं डीनाइट्रिफिकेशन की, तो हमारे माइंड में आता है कि नाइट्रेट से अमोनिया का बनना, नहीं, उसको डीनाइट्रिफिकेशन नहीं कहते। डीनाइट्रिफिकेशन क्या होता है हमारा? अब वो नाइट्रेट तो बन ही चुका है, तो नाइट्रेट से नाइट्रोजन का बनना। नाइट्रेट, नाइट्रेट के ऊपर हमारा काम किया कौन सा बैक्टीरिया? पैराकॉकस। क्या बन गया हमारा? नाइट्रोजन बन गया। क्या बोलेंगे इसको? डी नाइट्रिफिकेशन। बैक्टीरिया काम के हैं, दोनों टर्म काम के, टर्म ज़्यादा काम किए हैं। नाइट्रिफिकेशन क्या होता है? अमोनिया से नाइट्रेट का बनना। डीनाइट्रिफिकेशन क्या होता है? नाइट्रेट से नाइट्रोजन का बनना। क्लियर है क्या नहीं? इसको इसमें कौन सा बैक्टीरिया तोड़ता है? ये, इसको उसमें ये वाला, और इसको इसमें कौन सा तोड़ता है? पैराकोकस। क्लियर है? इसको उतार देंगे अपन, मैं इसे मिटा देता हूँ। तो अपने ये पांच तो हो चुके हैं, छठा भी देख लेते हैं अपन। छठा है हमारा फ्लोराइड। अब भैया फ्लोराइड तो आप सब जानते हो क्या होता है, कुछ चीज़ें लेकिन आप लोग नहीं जानते होंगे। फ्लोराइड जो होता है हमारे लिए हार्मफुल होता है, बिल्कुल सही बात है। पानी की बात आती है तो फ्लोराइड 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 दिमाग में घूमता है। फ्लोराइड ज़्यादा तो नहीं है। देखो भाई फ्लोराइड क्या, अगर पानी में हमारा फ्लोराइड मौजूद है ना तो अच्छी बात है वो हमारे लिए। कब तक? केवल वन मिलीग्राम पर लीटर तक। क्यों? क्योंकि फ्लोराइड ऐसी चीज़ है, वो बाउंड्री लाइन वाली चीज़ है। अगर इससे इधर गए तो भी, इससे इधर गए तो भी, मतलब एक तरफ कुआ एक तरफ खाई वाला सीन है फ्लोराइड के साथ। वन मिलीग्राम पर लीटर तक तो हमारी बॉडी के लिए फ्लोराइड चाहिए ही चाहिए। अगर इतना नहीं है तो डेंटल कैरीज हो जाएंगी। डेंटल कैरीज मतलब जो हमारे दांत है ना, वो पीलापन, झड़ना, ये सब चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी। कब? अगर एक से कम है तो। तो हमारे बोन्स और टीथ की ग्रोथ के लिए एक मिलीग्राम पर लीटर तक तो फ्लोराइड चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अगर एक से ज़्यादा होता है तो हमारे लिए क्या है, ये हार्मफुल है। अगर इसकी मात्रा डेढ़ मिलीग्राम पर लीटर से अधिक होती है तो हमारी डेंटल कैविटीज स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। और अगर इसकी मात्रा पाँच मिलीग्राम पर लीटर ज़्यादा है तो स्केलेटल डिफॉर्म होने लगते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि जो हमारी संरचना है ना, वो ढांचा चेंज हो जाएगा, हाथ पैर बकल हो जाएंगे, बेंड हो जाएंगे, मुड़ गए हाथ पैर, हड्डियाँ बाकी हो जाएंगी, ये सब इसके अंदर होने लगते हैं, ठीक। स्केलेटल चेंज मतलब जो मानवीय तंत्र है वो सब चीज़ें विरूपित हो जाएंगी हमारी। क्लियर है क्या नहीं? तो भाई ये क्या है हमारा, यूज़फुल भी होता है, हार्मफुल भी होता है। एक तक तो चाहिए चाहिए, अगर नहीं है एक तो हमारी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, ठीक है। हमारे जो दांत हैं उनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, हमारी हड्डियां मजबूत नहीं हो पाएगी। अगर अगर एक से डेढ़ से ज़्यादा पहुँच गई इसकी क्वांटिटी, एक से डेढ़ तक तो ठीक है, लेकिन डेढ़ से ज़्यादा अगर हो जाती है तो फिर तभी भी हमारे लिए हार्मफुल है। तो क्या है इसमें बोन फ्लोरोसिस हो जाता है हमारा, और हमारा क्या होता है, स्केलेटल फ्लोरोसिस होता है, तो बोन्स वगैरह बकल हो जाती है। तो ये अपना होता है। कैसे ज्ञात करते हैं? वही कलर मैचिंग टेक्निक। कैसे इसमें किसका यूज़ करोगे आप? अलिजरीन और जिरकोनियम का, उसका अपन यूज़ करते हैं इंडिकेटर के रूप में। तो अपन इसके बारे में लिखते हैं फ्लोराइड के बारे में। हमारी बॉडी में बोन्स व टीथ के की ग्रोथ के लिए वन मिलीग्राम पर लीटर फ्लोराइड की मात्रा आवश्यक होती है, अन्यथा डेंटल कैरीज, कैरीज के डेंटल कैरीज मतलब है दांतों की बीमारियां, झड़ने लग जाएंगे, खोखले हो जाएंगे, कीड़े लग जाएंगे, शुरू हो जाती है। लेकिन, लेकिन इसकी मात्रा 1.5 मिलीग्राम पर लीटर से अधिक होने पर bone fluorosis comma dental cavities व स्केलेटल प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। जनरली स्केलेटल कितने पर? पाँच पे होती है, पाँच मिलीग्राम पर लीटर पे। मैंने डेढ़ लिखा है, डेढ़ से ऊपर दिक्कतें शुरू हो जाती हैं। ये होगी पाँच पर, ये डेढ़ से शुरू हो जाएंगे, ठीक है ना, शुरू हो जाती हैं। इसे कलर मैचिंग टेक्निक द्वारा ज्ञात करते हैं, जहां जिरकोनियम व अलिजरीन का यूज़ किया जाता है। ठीक है भाई, लिमिट की बात करें वन मिलीग्राम पर लीटर से डेढ़ मिलीग्राम पर लीटर एक्सेप्टेबल भी है और इतनी चाहिए भी अपन को। डेढ़ मिलीग्राम पर लीटर अपने लिए कॉस्ट टू रिजेक्शन है, तो इसको भी आप उतार लो। ठीक है, इसको उतारो, मैं इसे मिटा देता हूँ। तो अपने छः हो चुके हैं ये, सातवां देखते हैं इसके बाद। तो भाई अपन देखते हैं सेवन्थ है अपना क्या, आयरन एंड मैंगनीज। अगर पानी में हमारे आयरन और मैंगनीज मौजूद है ना, तो क्या होता है कि एक तो ये अगर आप उस पानी से कपड़े को धोते हो तो कपड़ों का जो कलर है वो छूटने लगता है। दूसरी बात, ये पानी को कलर भी प्रोड्यूस करते हैं, जैसा रेडिश कलर होता था ना, लाल लाल रंग का या फिर भूरे रंग का जो कलर होता है पानी, वो किसके कारण होता है? हमारे आयरन और मैंगनीज के कारण होता है। तीसरी बात क्या होती है, ये जो है पानी में मौजूद ओ एच माइनस मतलब हाइड्रोक्सिल या हाइड्रोजन, जो हमारे हाइड्रोक्सिल आयंस हैं उनके साथ मिलकर के क्या करते हैं, ये ऐसे ऑक्साइड्स बनाते हैं, एफ ई ओ एच का whole thrice, F E O H का होल ट्वाइस, ये बना फेरिक हाइड्रोक्साइड, फेरिक, तो ऐसे इस प्रकार के प्रेसिपिटेट्स बनाते हैं जो क्या करते हैं, पाइप पर जम जाते हैं। जम जाने का मतलब क्या है हमारा इंक्रस्टेशन या कहा जाए हमारा ट्यूबरकुलेशन, ठीक है ना। तो ये काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स उत्पन्न करते हैं हमारे आयरन और मैंगनीज। इनको ज्ञात कैसे करते हैं, वही कलर मैचिंग टेक्निक के द्वारा। कौन से इंडिकेटर्स का यूज़ करेंगे, आयरन के लिए करते हैं वन टेन फिनांथ्रोलिन का, और उसके लिए करते हैं हम किस चीज़ का, नाइट्रिक एसिड और अमोनियम परसल्फेट का। वो मैं लिखवा दूंगा आपको, इनकी लिमिट भी लिखवा दूंगा। तो इनके बारे में थोड़ा लिख देते हैं पहले हम। आयरन और मैंगनीज क्या करते हैं भाई, पानी में आयरन व मैंगनीज होने पर ये कलर उत्पन्न करते हैं और आयरन युक्त पानी से कपड़े धोने पर कलर कलर उतर जाता है। ये पानी में मौजूद OH माइनस आयन के साथ मिलकर क्या करते हैं भाई, हाइड्रोक्साइड्स बनाते हैं, जिससे पाइप में इनक्रस्टेशन होता है। ठीक है भाई, इन्हें कलर मैचिंग टेक्निक द्वारा ज्ञात किया जाता है, जहां निम्न इंडिकेटर्स का यूज़ करते हैं। देखो भाई, आयरन के लिए तो यूज़ करते हैं क्या हम, वन टेन फिनानथ्रोलिन, और मैंगनीज के लिए क्या करते हैं हम, अमोनियम पर sulphate plus nitric acid. Limit की बात करें तो भैया एक तो आती है हमारे आयरन की, एक आती है मैंगनीज की। Acceptable cause to rejection, iron की एक्सेप्टेबल होती है हमारी 1.0 मिलीग्राम पर लीटर और ये नो रिलैक्सेशन। मैंगनीज की होती है 0.1 ठीक, तो भैया सारी चीज़ें हमारी किससे रिलेटेड है? ये सारी चीज़ें हमारी रिलेटेड है किस चीज़ से? केवल आयरन और मैंगनीज से रिलेटेड। कि आयरन मैंगनीज के अंदर हम क्या क्या इसके प्रभाव पड़ते हैं और इसको हम कैसे ज्ञात करते हैं, इंडिकेटर कौन से होते हैं। आयरन में वन इन टेन फिनांथ्रोलिन और इसमें कौन सा होता है हमारा अमोनियम परसल्फेट और नाइट्रिक एसिड। लिमिट क्या होती है आयरन की? होती है one milligram per litre. Cost no relaxation. No relaxation का मतलब क्या है कि वन मिलीग्राम पर लीटर ही एक्सेप्टेबल होती है, वन मिलीग्राम पर लीटर ही कॉस्ट टू रिजेक्शन होती है, सिंगल लिमिट है। और ये कितने में? Zero point one milligram per litre और ये zero point two, zero point three milligram per litre. Clear है कि नहीं? अब देखो कुछ बुक्स के अंदर ये 0.3 लिखा हुआ है और यहाँ पर 1 लिखा हुआ है, और मैंने भी लिखवाया था पहले, लेकिन ये अमेंडमेंट है, मतलब ये संशोधन जो होता है ना हमारे कोड के अंदर, तो लेटेस्ट जो अमेंडमेंट है उसमें इसको 1 बोला गया है। क्लियर है कि नहीं? और ये हमारा क्या है? नो रिलैक्सेशन। तो आप इसको उतारो आयरन को, इसके बाद फिर नेक्स्ट लिखते हैं हम क्या? क्लोराइड। ऐसे मिटाता हूँ। आठवां है क्लोराइड। तो क्लोराइड क्या है? क्लोराइड क्या चीज़ बताता है? अगर क्लोराइड मौजूद है ना तो जनरली जो हमारा फीकल डिस्चार्ज होता है ना, मलमूत्र जो होता है, उसमें भी क्लोराइड की मात्रा थोड़ी होती है। इसका मतलब अगर हमें पानी में क्लोराइड प्राप्त हो रहा है तो हमारे माइंड में क्या जाएगा कि इसमें कहीं ना कहीं हमारे सीवेज का पानी ऐड हो रहा है, सीवेज इसके अंदर मिल रहा है, तब जा करके इसमें क्लोराइड हमको प्राप्त हो रहा है। तो ये जनरली क्या दर्शाता है? जो हमारा डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल सीवेज है ना, उसको दर्शाता है, उसकी प्रेजेंस को दर्शाता है कि वाटर के अंदर डोमेस्टिक सीवेज है या फिर इंडस्ट्रियल सीवेज इन्वॉल्व है। ये बताता है हमारा क्या? क्लोराइड। पहली चीज़ तो ये है कि क्लोराइड हमारा क्या चीज़ को दर्शाता है, ठीक है ना। इसके कारण क्या होता है, जो हमारा पानी है बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, सॉल्टी, खारा। जैसे हम बर्फ़ वगैरह जमाते हैं, ठीक है, तो आप ये जो आइसक्रीम की फैक्ट्री होती है वहाँ जो पानी निकलता है ना बहुत ज़्यादा खारा होता है, उसको आप मुँह में ले भी नहीं सकते हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा सॉल्टी होता है। अगर आप जाओगे अपने Bharatpur side, Deeg side, Nagar side, तो वहाँ पर भी आपको खारा पानी मिलेगा। तो उसमें क्या चीज़ ज़्यादा है? N A C L, salt ज़्यादा है हमारा, ठीक है। तो सी एल मतलब क्लोराइड, उसके अंदर मात्रा ज़्यादा है। तो ये इसके प्रभाव होते हैं हमारे। और क्या चीज़ है हमारे, जो हमारा क्लोराइड जो होता है इसको अपन कैसे निकालते हैं? टाइट्रेशन के द्वारा। और टाइट्रेंट के रूप में अपन किस चीज़ का यूज़ करेंगे? अपन उसमें यूज़ करते हैं ए जी एन ओ थ्री, मतलब sodium, sorry A G N O three silver nitrate का अपन यूज़ करते हैं। और इंडिकेटर के रूप में अपन यूज़ करते हैं पोटेशियम क्रोमेट का। तो ये सब चीज़ अपन देखते हैं। इसकी जो लिमिट होती है एक्सेप्टेबल ढाई सौ होती है, कॉस्ट इसमें वन थाउजेंड मिलीग्राम पर लीटर होती है। तो चीज़ें क्या है इसके अंदर भाई?
कि जो हमारा ये है क्या चीज़ बताता है, ये डोमेस्टिक या इंडस्ट्रियल सीवेज की प्रेजेंस को बताता है पानी के अंदर। दूसरी बात क्या होता है, इससे सॉल्टी हो जाता है पानी, बहुत खारा हो जाता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ अपन लिखते हैं क्लोराइड की। यह पानी में डोमेस्टिक व इंडस्ट्रियल सीवेज की प्रेजेंस को बताता है और इसके कारण पानी सॉल्टी मतलब खारा हो जाता है। ठीक है भाई, इसे टाइट्रेशन द्वारा ज्ञात करते हैं, जिसमें टाइट्रेंट के रूप में सिल्वर नाइट्रेट व इंडिकेटर के रूप में पोटेशियम क्रोमेट का यूज़ करते हैं। लिमिट 250 मिलीग्राम पर लीटर से 1000 मिलीग्राम पर लीटर। नाइन्थ जो आता है हमारा वो आता है कॉपर। कॉपर की तो इतनी सी बात है, कॉपर क्या करता है? कॉपर जो होता है हमारे लंग्स मतलब फेफड़े और रेस्पिरेटरी सिस्टम, अगर कॉपर ज़्यादा मौजूद है पानी में तो हमारे जो श्वसन तंत्र है उसको प्रभावित करता है, हमें सांस लेने में तकलीफ होगी, दम फूल जाएगा बहुत जल्दी, इसका मतलब पानी में कॉपर मौजूद। तो ये बहुत ज़्यादा बेकार चीज़ होती है, इसलिए इसकी जो लिमिट है 0.05 से 1.5 मिलीग्राम पर लीटर तक हमने फिक्स की हुई है, इससे ज़्यादा अपन इसमें परमिट नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो कॉपर क्या करता है उसके बारे में लिख देते हैं अपन, इसमें छोटी सी लाइन है बस, एक दो लाइन। यह हमारे लंग्स व रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करता है। ठीक, लिमिट 0.05 मिलीग्राम पर लीटर से 1.5 मिलीग्राम पर लीटर। अगर मैं बात करता हूँ सोडियम की तो इसका भी सेम सीन है। क्या यह हार्ट रिलेटेड डिजीज़ उत्पन्न करता है, वह पानी के टेस्ट को बिटर, बिटर मतलब कड़वा बनाता है। पानी का टेस्ट कैसा कर देगा सोडियम हमारा? कड़वा कर देगा। तो सोडियम के कारण क्या होता है, जो हार्ट रिलेटेड डिजीज़ होती है, वही दम फूलना, ये सब चीज़ें अपनी हृदय संबंधी बीमारियाँ, उसमें फ्लो का रुक जाना, एकदम बढ़ जाना, ये सब चीज़ें करता है सोडियम। ये सोडियम अगर प्रेजेंस होता है तो। और एक चीज़ और देखते हैं हम क्या, कि हमारे जो टॉक्सिक एलिमेंट, तो देखो भाई टॉक्सिक की अगर मैं बात करूँ, मैं यहीं पर लिखूंगा टॉक्सिक के बारे में। टॉक्सिक एलिमेंट्स, टॉक्सिक या पॉइजनस, दोनों के बारे में बताता हूँ। टॉक्सिक, देखो भाई टॉक्सिक वर्ड और पॉइजनस लगभग एक जैसे होते हैं, लेकिन टॉक्सिक का मतलब है अपने लिए हार्मफुल है, विषैले हैं। और विषैली तो कोई चीज़ भी हो सकती है, ठीक। जैसे मुझे छिपकली खा गई तो वो क्या है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है मेरे लिए। अगर मैं कोई आ, सिगरेट पीता हूँ या कुछ मदपान करता हूँ तो वो भी क्या है मेरे लिए टॉक्सिक है। मैं धीरे धीरे मेरे अंदर क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ डिटरायरेट हो रहा है, घट रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ पॉइजनस की, तो टॉक्सिक और पॉइजन में कितना अंतर है कि पॉइजन का मतलब क्या है, जहरीला, जहर जैसा, मतलब उससे तो मैं मरूंगा ही मरूंगा। जो अगर हम बात करते हैं मदपान हमारे लिए हानिकारक है, वो टॉक्सिक है, ठीक है। तो धीरे धीरे हमारा डिके हो रहा है, मरे नहीं मरे गारंटी नहीं है, हाँ हार्मफुल है, वो है टॉक्सिक। पॉइजनस की बात करें, मरोगे आप हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। तो पॉइजन दोनों में अंतर होता है। तो टॉक्सिक एलिमेंट्स की अगर मैं बात करता हूँ पानी में कौन कौन से होते हैं, तो देखो भाई अगर मैं बात करता हूँ तो बेरियम हुआ, ठीक है, लेड हुआ, ये हमारे टॉक्सिक एलिमेंट हैं। पॉइजनस की बात करूँ तो हमारा आर्सेनिक हुआ, साइनाइड हुआ, सेलेनियम हुआ, ये सब क्या है हमारे। तो इनकी लिमिट कितनी होनी चाहिए भाई टॉक्सिक एलिमेंट्स की? ज़ीरो पीपीएम होने नहीं चाहिए। टॉक्सिक एलिमेंट होने चाहिए क्या हमारे? टॉक्सिक एलिमेंट होने ही नहीं चाहिए पानी के अंदर, ठीक है ना। तो कौन कौन से होते हैं भाई? ये सब होते हैं। अब अगर आपसे पूछता है कि सोडियम टॉक्सिक एलिमेंट है क्या? बिल्कुल नहीं है, सोडियम तो नहीं है टॉक्सिक एलिमेंट। आर्सेनिक बिल्कुल, साइनाइड, सेलेनियम, बोरॉन, सारे के सारे कौन से होते हैं हमारे ये? लेड, वो भी क्या होता है हमारा टॉक्सिक एलिमेंट, ठीक है भाई। तो ये अपने 11 पॉइंट्स हो चुके हैं। एक बचा हमारा गैसेज या डिजॉल्व गैसेज, उसको अपन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। और बायोकेमिकल जो सॉरी बायोलॉजिकल या बैक्टीरियोलॉजिकल जो हमारी क्वालिटी पैरामीटर्स है उसको भी हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you so much.